बच्छा नेक्स्ट रेक्षन है फिनॉल देखो इलेंट में हमने किया है पहले तो मैं कोश्चिन आड़ करता हूं देखता हूं कुम लोग आंसर कर पा रहे होते हैं यहां पे लिखा है कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन ऑफ फिनॉल सबसे पहले यह फिनॉल कहा है बजी यह आया ना फिनॉल है ओके चलो कोई एक सिंगल बच्छा बताएगा मुझे इस फिनॉल के अंदर कितने कार्बन है कितने हाइड्रोजन और कितने ऑक्सिजन है कोई सिंगल जवाब देगा कोई सिंगल बच्छा वीयर तुम बिलकुन नहीं दोगी एंसर कौन देना चाहेगा इदे को नों बताना चाहेगा हां बुलो दें स्ध्यकर बना कबन छे कार्बन है पाफ्तय पत्राहिब है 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 इसाह गड़भर है इस हुखने है फॉनका महां हिंपना इंद तो यहां पर मैं सिखाता हूं कि मैं बंट पर मैं को और कम ऊसरी चार जो सकता हूं कि क्या है क्या है future है और यहें पर यह बॉन सिखता है इतर भी बहुनर ए कि क्या ही है आउनल जिसे जिसेट ने मिरें चेटर ब्टत करर दिया पीज़गे। यहां पर चाहिं पर को से हैं, अलीम उसी कर दो तotes नहीं, carbon 6 और hydrogen किता हो गया 6 और oxygen किता हो गया यह इसका molecular formula है क्या है C6 S6 और इसको ऐसा भी लिख सकते हैं C6 H5 यह पी-अचो फॉम में भी आता है पी-अचो फिनोल का दुस्ता नम क्या है हाँ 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 सही जा रहे हो कौन बोल रहा था है मार पड़ेगा बिल्कुल मार पड़ेगा इसे बोलो के तो कैसे चलेगा राइट कार्बोलिक ऐसे तो देखो बच्चा यहाँ पे मैं catalytic hydrogenation of phenol करने जा रहा हूं क्या करने जा रहा हूं catalytic hydrogenation of phenol तो यहाँ पे मैं reagent add करूंगा 3S2 किसके presence में निकल के presence में एड कर रहा हूं है और यहाँ पे temperature है 433 Yes or no? आया ना? जो यह add होगा तो यहाँ पर यह पोण टूटेगा यहाँ पर यह पोण टूटेगा और यहाँ पर हाईडोजन इसके साथ क्या हो जाएगा? जुड़ जाएगा और जुडने के बाद जो product form होगा यहाँ पर यह कुछ ऐसा और यहां पर क्या जाएगा और इसको क्या बोलते हैं साइक्लो है एक्जेन क्या मैं जान सकते हैं इसका बोलीकिलर फॉर्मोला क्या होगा थिए बॉला थिए विए एस इस इदा तो इस ट्वेल और थिए एस ट्वेल और यहां तो ने कितना एड दिन एड किया यहां पर छे एड दो जाए ला यह बहुत उटा एधर जिदर जुड गया है Gö terby age समझ रहे होगा निया है की जुनमें सेब्स हो गया तो सी सिक्स एस ट्वैल उड्व और ऑगतो तो साइक्ल हेंँ क्या तुम्हें पता नहीं स्ठ्रक्टर ग्रमों सressoflan एक कारबनेंग Allah तुमने तुम्हें पने स्ट्रक्षर यहां पे भी कितना जुड़ेगा यहां पे भी कितना जुड़ेगा बरवना और यहां पे भी और यहां पे बरवना देखें पहुंचो जो केर वह सबीगा नेक्स्ट यह इसके अंदर मैं एड करने जा रहा हूँ यह हमें 11 में किया है जिंक मैटर रिदक्शन ओफिनॉल जिंक डस्ट तो यह जैन क्या करेगा इसको फिनॉल को क्या कर देगा रिदूस करेगा और खुद ऑक्सिजाइज हो जाएगा आया ना याद करो पेस नॉमबर 25455 11 के टेक्स बुक में किया था तो यह ऑक्सिजन को बुला लेगा अपने पास यह क्या बन जाएगा जड़े नो आया ना और यहां से यह उह हटते ही यहां पे क्या दूड एच और यह बन जाएगा C6, S6, क्या फॉर्म होगा बुस्ते जीन, क्या बन जाएगा यह सबी को क्लियर हुआ या या ना यह दूनों रियक्शन क्लियर हुआ है तब बेसिक के साथ जा रहा हूँ, गडबन ना करो, फिनॉल में से कैरेंटी तीन माक्ता क्वेशन आएगा ह मारस्टर स्टेट बोर्ड के पेपर में हर साल आता है, समझ रहे हो, कितने माक्ता है, राइट, और एडवांस में भी मैं देख रहा हूँ, दो साल से कंटीनियू फिनॉल के उपर तो क्वेशन आता ही आता है, राइट, चलो, तो यह लास्ट वाला पार्ट है, यह लास्ट है ना, वो है, Na2, Cr2, O7, और साथ में, S2SO4, डाइट, और और अगर भूल गए, तो Cr O3 भी चलेगा, प्रोमियम फ्राइट, यह हमने, यह उक्षिडाइजिंग है चल्टे, क्या है, उक्षिडाइजिंग है, और चब यह उक्षिडाइजिंग होगा, तो यहां पे क्या हो हो जाएगा वालो में, यह bond को ऐसा ही रखो, as it is, double bond, double bond O कर दो, right, यह oxygen देगा, यह strong oxidizing agent है, यहां पे यह क्या कर देगा, double bond O, और यहां पी भी double bond O, धान जाना, क्योंकि phenol है न, air के contact में आके, easily oxidize हो जाता है, और color change कर लेता है, pink color, तो यह phenol क्या होगा, इस oxidation, मतलब oxidizing agent क प्रेजन्स में आके, प्रेजन्स में आके, क्या हो गया, oxidize हो के, यह बन जाएगा, benzo, क्या बन जाएगा, benzo, यह बन जाएगा, benzo, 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 यह reduction था, एक catalytic hydrogenation था, और एक क्या था, oxidization, तो डाइल की आदर न, दो, यह को रिंग के अदर, दो, आज सामने, आमने, क्या रहे benzo, benzo, clear होगे हैं सभी को, को doubt हैं इसके अंदर? Haa या ना? bow